रामरा मिर किसाम भायो विकास सर्मा का भारत के सभी किसान भायो को रामराम मिर किसाम भायो आप देख रहे हो एग्रो फार्मिंग इंडिया चैनल और ये चैनल भारत के सभी किसान भायो की आवाज का चैनल है ये सत्य की आवाज का चैनल है मिर किसाम भायो मिर किसाम भायो ज कि वाड़ी के यंदर खेती वाड़ी के अंदर विशे रेगा तर्बूज की खेती और तरबूज की हिए आपको बता हुंगा वेसे नर्बूज की जो खेती है यह वह क्या करते हैं कि गर्मियों कि आतर बबुज लगाए जाता है जनौरी फरवरी मार्च मार्च लोग्भा करते हैं पर परणतु मैंने यह जो तरबुज की खेटी करी है यह जो खेत है यह देख रहे हो यह पूरा एक एकर का खेत और पूरे एक एकर के खेत के अंदर में वारिष की मौसम के अंदर यह तरबुज लगाया हुआ तो यह वारिष के मुसम के अंदर यह तर्बुज लगाया हुआ है और यह तर्बुज देख लिजिए आप बिल्कुल मैंने डिप सिस्टम से यह तर्बुज लगाया है ताकि मेरी मेहनत ज्यादा ना लगे और खरफटवार से बचने के लिए मैंने मल्चिंग का परियोग मे में लिया है मल्चिंग में लगाया है यह देख लिजिए अब आती है इसके अंदर खादों की बाद तो खाद की मैंने क्या क्या है एक एक एकड के अंदर करीब हम दस कुंटल वर्मी कमपोस्ट खेत के अंदर विखेत रहा हूं और चार पांट ट्रोली मैंने गोबर में स्टिसाइड बिलकुल काम में नहीं लिया है बिलकुल यह ओर्गनिक तरबुज की खेती है और इसकी जो वेराइटी है तरो की मैं यह बहुत की इंदर है और ऐसे आप लोगों को आइस बोक्स चंदर बहुत सी कंपने मिल जाएगी पर मैंने पाहुजा कंपने का आइस तरबुज की और इस तरबुज को आइस बॉक्स इसलिए बोला जाता है कि कई शेरों के अंदर जो रहने वाले हैं ग्रामिन में रहने वाले लोग हैं वह इस तरबुज को क्या आराम से फ्रीज के अंदर रख देते हैं इसलिए इसको आइस बॉक्स नाम पढ़ा है इस तरब अगर विपरिद मोसं के अंदर आगर वीपरिद मोसं के अंदर साही तरीके से अगर आपड कोई भी सब्सक्राइब करते हैं तो प्रौफट जादा मिलता है तो प्राह गया चल रहा है 6 अगस्त का चल रहा है और आज यह जो तर्बुझ की त्लाइब, चतफ है यह निसे। और 6 अगस्त 2020 चल रहा है भी, तो यह करीब हम यह त्ली तर्बुझ की खेति है, है पूरी एक मिने की है यह देखे लीजिए आप एक मिने का है और मेरा वादा है मेरा किसम भायों यह तर्बुज इस समय में लगाया है तो करेंद मोटेजिें चलों कि यह यह तरूज घर्मियों कर दूतर टू पहाओ 10 पन्द पलव 20 मिलता है परंदु में बारिज की मोसम के अंदर यह आराम से तुर्टूरा ही करूंगा और अब भी थोड़ा समय है तर्बुज के अंदर और जब यह मेरा माल भिके का तर्बुज तो कम से कम नहीं तो यह आराम से 30-40 रुपे के लोग 25 रुपे से कम नहीं आएगा 25-40 रुपे के अंदर में तर्बुज की आराम से यह तर्बुज में बैचूंगा और यह जो मोसम में बारिज का ऐसी बातनी शूटबल नहीं है यह बहुत यह सूटबल मोसम है बिलकुल भी आप जो मैंने समय बताया है इस समय के अंदर आप तर्बुज लगा के देखना आपको फायदा होगा और इस टेक्निक से लगाता है मिरे को तीन तीन साल हो गए और हर साल में वारिज के अंदर में तर्बुज लगाता हूं और मोटा मुनाफळ लेता हूं मेरे के संबाई हो इसकी तुरुबर जो इसमें कोई खर्चा नहीं है एक बार खाद होता है जो भी खाद आपको बास और्गनिक खेत में डाल दे उसके बाद के अंदर आप अच्छी जूताई करके मिट्टी की बेड़ बनाए और मिट्टी की बेड़ बनाके ड्रिप की पाई वगरा बिछा दे और मल्चिंग लगाकर और यह आराम सी आप तर्बुज लगाए और वारिष के मौसम के अंदर आप मोटा मौना फाक हमाए इसी तोर पे अभी बारिष भी चालू हो रही है आपको यह देख लीजी में चेरे पे वारिष घर रही है तो इससे में भी बारिष चालू हुआ है परन्तों सिच्छाई करने का जंजट खतम बारिष के म माद्यम से आप चला सकते हो आराम से तो यह क्या है प्रोफिट की खेती कहलाई गई है वारिष के मौसम के अंदर अब आप पत्तों यह पत्ते देख लिए बिलकुल भी किशी प्रकाय का रोग नहीं है वारिष के मौसम के इंदर चोकि यह मिट्टी अनुकल है बारिष आब DNA पानी नहीं और पानी बढ़ेगा नहीं क्योंकि तरबुज की खेती को जब नुकसान होता है कि जब खेत के नंदर पानी बढ़ जाता है तो उस जगें तरबुज की खेती को नुकसान मेंचवत लेचल मुटी तो बहुत ही आपको यह प्रोफिट दयने हाला तरबु अब तक आसने से मिले जे जवान जे खिसान वंदे मादेश हुआ